Hello students, welcome to upciss। Tally series का लेक्चर नंबर 21 है और आज हम इस वीडियो में जनवरी और February की जो एंट्री है उन्हें Computer में यानी Tally में चढ़ाएंगे, ठीक है। बाकी जो पीछे हैं वो सब हो चुका है कंप्लीट। पिछले वीडियोस में हमने नवंबर दिसंबर कंप्लीट कर लिए थे और अब हम इस वीडियो में जनवरी की जो एंट्री है इन्हें Tally में करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि इसमें कुछ एंट्रियाँ ऐसी भी हैं जो बिल्कुल नई हैं, जिनमें नए प्राइमरी ग्रुप यूज किए गए हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर Tally ओपन करते हैं हम सबसे पहले। तो यहाँ पर आप डिस्प्ले में जा कर के चेक कर सकते हैं, डिस्प्ले और डे बुक। तो ये देखिए यहाँ पर ये दिसंबर तक की एंट्री कंप्लीट हो चुकी थी और अभी हम फिलहाल जनवरी से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो वापस आते हैं अकाउंटिंग वाउचर में और यहाँ पर हम डेट चेंज करेंगे। सबसे पहले F2 button press किया और यहाँ पर डेट अब हम चेंज करेंगे, एक और एक डालेंगे, ठीक है, जनवरी के लिए एक और एक। तो यहाँ पर जो ईयर है वो ऑटोमेटिक बढ़ा लेगा, ठीक है। अभी तक आप देख पा रहे होंगे कि 2016 चल रहा था और अब यहाँ पर 2017 आ चुका है, समझ गए ना। तो ये फाइनेंशियल ईयर इसने अपने आप बढ़ा लिया, 1 जनवरी 2017। चलिए डेट चेंज हो गई। क्वेश्चन देखते हैं पहला कौन सा है। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, mister Uma paid cash four thousand five hundred for repair maintenance of office, ठीक है। ऑफिस को मेंटेन करवाया है, उसी का इन्होंने पे किया है, ठीक है। तो सिंपल सी एंट्री है, यहाँ पर इसे हम चढ़ा देंगे। रिपेयर एंड मेंटेनेंस एक्सपेंसेज है तो वो आपका हो जाएगा रिपेयर एंड मेंटेनेंस डेबिट हो जाएगा। कितना है, पैंतालीस सौ रुपये है। और क्रेडिट में क्या है देखना पड़ेगा, क्रेडिट में आपका शायद कैश है, हाँ क्रेडिट में कैश है और ये एंट्री आपकी एक्सेप्ट हो गई, ठीक है। सिंपल सिंपल एंट्रियाँ हैं। अगला, mister Uma received a cheque, mister Uma ने चेक प्राप्त किया यानी डेबिट बैंक हो जाएगी। कितने का, ग्यारह हज़ार रुपये का। किसने दिया, ब्लू स्टार कंपनी ने दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम वाउचर रिसिप्ट लगाएंगे, पैसा प्राप्त हो रहा है, कौन दे रहा है, ब्लू स्टार कंपनी दे रही है। तो यहाँ पर ब्लू स्टार कंपनी ग्यारह हज़ार रुपये दे रही है, तो ये आपका ग्यारह हज़ार रुपये यहाँ पर आ जाएगा। और डेबिट में आपका कौन होगा, डेबिट में एस बी आई बैंक होगी क्योंकि चेक मिल रहा है, समझ गए। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। अगला question, mister Uma issue a cheque three thousand rent, ठीक है। रेंट के लिए यहाँ पर मतलब रेंट दिया है, उसके लिए चेक इशू किया है। चलिए इस एंट्री को भी फटाफट करते हैं। वाउचर हो जाएगा पेमेंट और डेबिट में होगा आपका रेंट एक्सपेंसेज, कितना, तीन हज़ार रुपये, और क्रेडिट में आपका यहाँ पर एस बी आई बैंक हो जाएगा और इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। अगली एंट्री, अगली एंट्री है mister Uma received a cheque thirty four thousand from Joy Infocom, ठीक है। जॉय इन्फोकॉम से चौंतीस हज़ार रुपये का चेक इन्हें मिला है, ठीक है, क्योंकि इनको सर्विस दी थी, आपको याद होगा। तो यहाँ पर हम वाउचर रिसिप्ट लगाएंगे, क्रेडिट में जॉय इन्फोटेक हो जाएंगे, सॉरी जॉय इन्फोकॉम है, कितना, चौंतीस हज़ार रुपये मिला है, और डेबिट में आपका एस बी आई बैंक हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर चेक द्वारा पैसा मिल रहा है। और ये एंट्री हम फटाफट एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। अगली एंट्री देखते हैं, mister Uma paid cash eight hundred toward conveyance expenses, ठीक है। कन्वेंस एक्सपेंसेस पे खर्चा किया, सिंपल सी एंट्री है। तो यहाँ पर हम वाउचर लगा देंगे पेमेंट, डेबिट में आपका होगा कन्वेंस एक्सपेंसेस और कितना है अमाउंट भूल चुके हैं, फिर से देख लेते हैं। अमाउंट है आपका यहाँ पर आठ सौ रुपये, ठीक है।
आठ सौ रुपये। क्रेडिट में आपका कैश है और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। क्रेडिट में देख लेते हैं कैश ही था, हाँ क्रेडिट में कैश था आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन है mister Uma issue a cheque eleven thousand eight hundred toward salary, ठीक है। सैलरी यहाँ पर ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये दी गई है, तो इसकी एंट्री हम फटाफट कर लेते हैं। तो यहाँ पर ग्यारह हज़ार आठ सौ इसलिए दी गई, किसी को कम दी गई होगी, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर वाउचर आपका हो जाएगा पेमेंट और डेबिट में आपकी होगी सैलरी एक्सपेंसेस ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये और क्रेडिट में आपका चेक यानी कि बैंक हो जाएगा, ठीक है। और इस एंट्री को भी हमने एक्सेप्ट कर लिया। अगली एंट्री है mister Uma issue a cheque one thousand five hundred twenty toward mobile expenses और उसके बाद अगली जो एंट्री है वो है यहाँ पर कैश में ऑफिस एक्सपेंसेस की। तो यहाँ पर देखिए चेक है और यहाँ पर देखिए कैश है, तो अगर हम इन दोनों एंट्रियों को एक में करना चाहें तो कैसे करेंगे, देखिए कर लेते हैं इसको भी। तो यहाँ पर पंद्रह सौ बीस रुपये आपका मोबाइल एक्सपेंसेज का है जो कि चेक द्वारा है और ऑफिस एक्सपेंसेज आपका है कैश सात सौ पचहत्तर रुपये, ठीक है। चलिए तो वाउचर यहाँ पेमेंट ही होगा, टेलीफोन एक्सपेंसेज आपका डेबिट हो जाएगा और कितना है अमाउंट, अमाउंट देख लेते हैं। अमाउंट है आपका यहाँ पर पंद्रह सौ बीस रुपये, ठीक है, पंद्रह सौ बीस रुपये। दूसरी बार डेबिट होगा, दूसरी बार डेबिट में क्या होगा, ऑफिस एक्सपेंसेज हो जाएगा। ऑफिस एक्सपेंसेज कितना है, सात सौ पचहत्तर रुपये है, देखते हैं, देख लेते हैं, सात सौ पचहत्तर ही है। हाँ, यहाँ पर ऑफिस एक्सपेंसेज ये आपका सात सौ पचहत्तर रुपये है और भी कैश में है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम क्रेडिट में कर देंगे कैश को कितना, सात सौ पचहत्तर रुपये से, और बाकी को क्रेडिट में कर देंगे एस बी आई बैंक को, ठीक है, एस बी आई बैंक को, ये हो गई, ठीक है। तो बिल्कुल सेम एंट्री है, यहाँ पर आप देख सकते हैं टेलीफोन डेबिट हो गया आपका टेलीफोन एक्सपेंसेज एसबीआई बैंक के साथ और ऑफिस एक्सपेंसेज कैश के साथ क्रेडिट हो गया। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। तो इस तरह से भी हम कर सकते हैं, ठीक है। दोनों एंट्री को हमने एक में कर दिया। अगली एंट्री देखते हैं, mister Uma issue a cheque five thousand toward internal audit charge, ठीक है। ये एक ऑडिट एक्सपेंसेज होता है, वाउचर यहाँ पर पेमेंट लगेगा क्योंकि एक्सपेंसेज है, ऑडिट एक्सपेंसेज आपका डेबिट हो जाएगा और कितना है ये पाँच हज़ार रुपये है और क्रेडिट में आपका यहाँ पर देखना पड़ेगा चेक द्वारा दिया है कि कैश दिया है। तो यहाँ पर ये चेक इशू किया है, मतलब ये एस बी आई बैंक हो जाएगा क्रेडिट और इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Mister Uma received a cheque fifty thousand toward consulting revenue from Balaji production house, ठीक है। तो यहाँ पर मिस्टर उमा ने रिसीव कर लिया है चेक, तो अगर चेक मिला है तो मतलब नगद हुआ और कंसल्टिंग रेवेन्यू यानी कि इनकम हुई है, तो हमें बालाजी प्रोडक्शन हाउस से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वाउचर रिसिप्ट लगाएंगे। क्रेडिट में कौन होगा, कंसल्टिंग रेवेन्यू, क्योंकि यहाँ पर इनकम हो रही है, कितने की हो रही है देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर इनकम हो रही है पचास हज़ार रुपये की, ठीक है, पचास हज़ार रुपये की। और डेबिट में आपका एस बी आई बैंक हो जाएगा और इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। कभी कभी देखिए क्या होता है कि टाइपिंग के दौरान जैसे पचास हज़ार लिखना था तो कभी कभी पाँच हज़ार लिख जाता है या फिर पाँच लाख हो जाता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर पाँच हज़ार या पाँच लाख हो जाता है, एक जीरो कम या ज़्यादा हो जाता है तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को भी ध्यान रखना, ऐसा हो सकता है गलती से। फिलहाल इसे हम एक्सेप्ट करते हैं।
और अगली एंट्री देखते हैं क्या है। अगली एंट्री है मिस्टर पेड कैश। मिस्टर ने कैश पे किया है, क्यों किया है? इलेक्ट्रिसिटी चार्ज मतलब बिजली का बिल दिया नौ सौ पचास रुपये, ठीक है। तो हम इसकी एंट्री फटाफट कर देते हैं। ये कैश में हुआ है तो वाउचर यहाँ पर पेमेंट लग जाएगा। डेबिट में आपका हो जाएगा इलेक्ट्रिसिटी बिल, यानी इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया डेबिट, कितना है? नौ सौ पचास रुपये है। और क्रेडिट में आपका कैश और इस एंट्री को हमने एक्सेप्ट कर लिया। अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री मिस्टर withdraw cash eight thousand for personal use, मतलब विड्रॉ किया है पर्सनल यूज के लिए तो वाउचर पेमेंट होगा। डेबिट में विड्रॉ यानी कि ड्राइंग होगा, हमने ड्राइंग नाम से लेजर बना रखा है, कितना? आठ हज़ार रुपये, तो ये आपका आठ हज़ार रुपये हो जाएगा। और क्रेडिट में यहाँ पर देखना पड़ेगा कैश है या फिर चेक है, तो यहाँ पर कैश है, ठीक है, तो कैश हो गया। कोई कन्फ्यूजन? कोई कन्फ्यूजन नहीं। तो देखिए यहाँ पर फटाफट जनवरी की जो एंट्री थी वो कंप्लीट हो गई है और अब फरवरी में कुछ एंट्रियाँ हैं जो नहीं हैं, ठीक है। तो पहले तो हम जनवरी का जो Trial Balance है उसको देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो Trial Balance देखने के लिए वापस आएंगे, डिस्प्ले में जाएंगे, डे बुक में जाएंगे, सॉरी डे बुक में नहीं जाना, डे बुक में तो हमें एंट्रियाँ पता चलती। देखिए जनवरी की एंट्री चढ़ चुकी है। हम जाएंगे Trial Balance में और यहाँ पर अल्ट के साथ एफ वन बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप ये Trial Balance देख सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बिल्कुल सही Trial Balance है और आप अपना जो Trial Balance है इसके साथ मैच कीजिए, ठीक है। अगर कुछ गलत होता है तो उसे सुधारने की, सही करने की कोशिश कीजिए। तो सबसे पहले तो अगर Trial Balance आपका गलत होता है तो सबसे पहले तो आपको गलती पकड़ने की गलती है कहाँ, ठीक है, फिर उसके बाद ही आप उसको सही कर सकते हैं। कोई कन्फ्यूजन? कोई कन्फ्यूजन नहीं। चलिए फरवरी की एंट्री करते हैं। तो Profit & Loss और Balance Sheet तो आप देख ही लेंगे, ठीक है, उससे नहीं मतलब। अगर आपका Trial Balance सही है तो Profit & Loss Balance Sheet तो ऑटोमेटिक सही ही होगा, ठीक है। फिर भी आपको हम दिखा देते हैं एक नज़र फटाफट ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो। ये आपका Profit & Loss अकाउंट है और ये आपकी Balance Sheet है, ठीक है। आप चाहें तो इसे यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं और किसी को मेल भी कर सकते हैं या सेव करके अपने पास रख सकते हैं सुरक्षित, ठीक है। फिलहाल वापस आते हैं और चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर में और यहाँ पर हम फरवरी की एंट्री चढ़ाएंगे, ठीक है। फरवरी की एंट्री यहाँ पर चढ़ाने के लिए सबसे पहले तो डेट चेंज करेंगे, ठीक है। डेट अगर बाई चांस आप चेंज करना भूल जाते हैं और लगभग दो से तीन क्वेश्चन कर देते हैं, ठीक है, दो तीन क्वेश्चन आप कर देते हैं, फिर क्या करेंगे? तो उसके लिए हमने पहले ही आपको बता रखा है कि अगर आप डेट नहीं बदलते हैं और एंट्री कर देते हैं तो उसके लिए आप एंट्री को एडिट करेंगे जा कर के और वहाँ पर जाके डेट चेंज कर लेंगे। आप पिछले वीडियो देख सकते हैं, उसमें हमने ये सारी चीज़ें डिस्कस की हैं, ठीक है। तो फिलहाल एक क्वेश्चन और करवा देते हैं ताकि रिवीजन हो जाए। मान लेते हैं कि यहाँ पर हमने डेट नहीं चेंज की और हमने फरवरी का जो पहला क्वेश्चन है उसको हमने कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर फरवरी का जो पहला क्वेश्चन है वो है mister Uma received a bill five thousand two hundred Jayashree travels, ठीक है, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस के लिए यहाँ पर बिल प्राप्त हुआ। सिंपल सी एंट्री है। तो वाउचर यहाँ पर हम पेमेंट लगाएंगे, डेबिट में आपका ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस हो जाएगा। कितना है? पाँच हज़ार दो सौ रुपये शायद है, नहीं, हाँ पाँच हज़ार दो सौ रुपये ही है, तो पाँच हज़ार दो सौ रुपये हो गया। देखिए यहाँ पर हमने डेट नहीं चेंज की है, ये आप ऊपर देख सकते हैं जनवरी में चढ़ रही है जबकि ये फरवरी की एंट्री है, ठीक है। और क्रेडिट में आपका क्या होगा, जयश्री ट्रेवल्स हो जाएंगे, क्रेडिट में जयश्री ट्रेवल्स। और ये एंट्री हमने सॉरी वाउचर यहाँ पर पेमेंट नहीं होगा, जनरल होगा। देखिए यहाँ पर दिखा रहा है कि पेमेंट वार्निंग दे रहा है, देखिए वार्निंग एक्चुअली नहीं दे रहा है, एरर दे रहा है। ये देखिए यहाँ पर एरर लिखा हुआ है। तो हमने आपको पहले बताया था कि अगर एरर होती है तो आप आगे नहीं बढ़ सकते, वार्निंग होती है तो आप आगे बढ़ सकते हैं। तो अभी तो हम आगे बढ़ ही नहीं सकते, कितना भी एंटर कर लें। देखिए यहाँ पर हम एंटर करेंगे, वापस से एंट्री जो है वो एडिटिंग मोड में आ जाएगी। ये देखिए एंट्री यानी एक्सेप्ट नहीं हो रही एंट्री, समझ गए क्यों? क्योंकि यहाँ पर वाउचर पेमेंट लगा है और इसमें कैश और बैंक है नहीं, इसलिए, ठीक है। तो वाउचर यहाँ पर कौन सा लगेगा आपको पता है, जनरल वाउचर लगेगा। एफ सेवन बटन प्रेस करेंगे और डेबिट में ट्रैवलिंग एक्सपेंसेज, और ये आपकी एंट्री देखिए एक्सेप्ट हो गई, जो कि हमने यहाँ पर डेट नहीं चेंज की थी, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, उसके लिए हम वापस जाएंगे, या फिर हम अभी अगर भूल गए तो जस्ट हम पेज अप बटन कर सकते हैं, तो पेज अप से हम यहाँ पर आ जाएंगे एक एंट्री बैक, समझ गए ना। लेकिन अगर हम ऐसे नहीं आना चाहते तो हम वापस जाएंगे और यहाँ पर जाएंगे डिस्प्ले डे बुक में, ठीक है। पहले डिस्प्ले में जाएंगे, फिर डे बुक में जाएंगे और उस एंट्री को हम पहले देखेंगे कि वो है कहाँ। तो लास्ट में देखिए यहाँ पर 5200 की एंट्री है, इसको एंटर करेंगे यानी एडिट करेंगे और यहाँ पर हम डेट चेंज कर देंगे। ऊपर आप देख पा रहे होंगे 1 जनवरी 2017 है, हम यहाँ पर F2 बटन प्रेस करेंगे और एक माइनस दो डाल देंगे यानी 1 फरवरी, और ये एंट्री हम वापस से एक्सेप्ट कर लेंगे, बाकी और कुछ नहीं चेंज करना। तो ये देखिए यहाँ से जनवरी से एंट्री जा चुकी है, ठीक है। अब वापस से अगर डे बुक में आप आएंगे तो देखिए फरवरी ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा और यहाँ पर एक एंट्री दिखा रहा है फरवरी में, ठीक है। और अब अगर हम अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए ऊपर 1 फरवरी ऑटोमेटिक लग चुका है, ये ऊपर आप देख सकते हैं। तो कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। चलिए फरवरी की एक एंट्री तो हो गई, अब अगली एंट्री देखते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है mister Uma purchase Reliance share. Mister Uma ने क्या किया, रिलायंस शेयर के मतलब रिलायंस के जो शेयर हैं उन्हें परचेज किया है। शेयर क्या होता है आपको पता होगा, शेयर मतलब जो कंपनियां वगैरह होती हैं वो अपना शेयर बेचती हैं, यानी उसमें आप हिस्सेदारी कर सकते हैं। शेयर खरीद लें अगर तो आप उसके पार्टनर बन जाते हैं, ठीक है। पार्टनर एक्चुअली नहीं, शेयर होल्डर होता है, ठीक है। पार्टनर अलग चीज़ होती है, आप उसके शेयर होल्डर बन जाएंगे। तो अगर उस कंपनी की कीमत बढ़ती है, यानी उसमें कंपनी में अगर मुनाफा होता है तो आपकी जो शेयर आपने खरीदे होंगे, तो अगर आपने सौ रुपये का शेयर खरीदा है तो जिस हिसाब से मुनाफा होगा उस हिसाब से आपकी शेयर की कीमत बढ़ जाएगी, डेढ़ सौ हो जाएगी, दो सौ हो जाएगी। और अगर आप कंपनी आपकी घाटे में जाती है, यानी जिसमें आपने शेयर खरीदे हैं, तो उसके लिए शेयर जो है आपके सस्ते हो जाएंगे। सौ रुपये के खरीदें तो पचास रुपये की भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यही होता है शेयर। तो ये पैसा क्या कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं। मिस्टर वर्मा क्या कर रहे हैं, पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, इसी को बोलते हैं इन्वेस्ट करना, ठीक है। तो जब हमारे पास अच्छा खासा मतलब प्रॉफिट हो जाता है तो हम क्या करते हैं, उसे कहीं इन्वेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर ये शेयर कर खरीद रहे हैं, यानी कि पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, समझ गए ना। तो कुल मिला के यहाँ पर कितने के शेयर खरीदे हैं, पचपन हज़ार के खरीदे हैं और पाँच सौ पचास शेयर खरीदे हैं, और हर शेयर जो है वो सौ रुपये का है, ठीक है। और पेमेंट कैसे किया है, चेक द्वारा पेमेंट किया है। तो इस एंट्री को हम पहले सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर डेबिट क्या होगा, तो डेबिट यहाँ पर हो जाएगा रिलायंस शेयर, ठीक है। रिलायंस शेयर हो जाएंगे डेबिट, ठीक है, क्योंकि वो रिलायंस शेयर के नाम पे ही तो पैसा जा रहा है। रिलायंस शेयर डेबिट हो जाएंगे कितना, पचपन हज़ार रुपये से, और क्रेडिट आपका क्या होगा, क्रेडिट होगा एसबीआई बैंक, क्योंकि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, चेक द्वारा पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। लेजर किसका बनेगा, तो देखिए लेजर बनेगा रिलायंस शेयर का, क्यों, क्योंकि यहाँ पर ये पहली बार आ रहे हैं। और ये अंडर किसके जाएंगे, तो अंडर ये जाएंगे इन्वेस्टमेंट अकाउंट के, किसके, इन्वेस्टमेंट अकाउंट के अंडर जाएंगे। कैसे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको हम ग्रुप दिखा देते हैं टैली के, टैली नोट्स में। ये देखिए यहाँ पर ये इन्वेस्टमेंट नाम का एक प्राइमरी ग्रुप था जिसको हमने बताया था कि ज़रूरत पड़ने पे बताएंगे, ठीक है। तो ये इन्वेस्टमेंट अकाउंट एक प्राइमरी ग्रुप है, इसमें क्या होता है, जितना भी पैसा हम शेयर करते हैं यानी कहीं भी इन्वेस्ट करते हैं वो इन्वेस्टमेंट अकाउंट में जाता है, ठीक है। तो वही चीज़ है यहाँ पर, हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका लेजर जब बनेगा तो इसको हम इन्वेस्टमेंट अकाउंट में रखेंगे। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं, ठीक है। ये इन्वेस्टमेंट में जाएगा। वाउचर यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, पेमेंट, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, भुगतान ही तो कर रहे हैं, ठीक है। चलिए इस एंट्री को फटाफट कर लेते हैं, समझ में आ चुकी होगी। तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में रिलायंस शेयर, तो यहाँ पर लेजर बनेगा रिलायंस शेयर का, ठीक है, रिलायंस शेयर का लेजर बनेगा। अंडर किसके जाएंगे, इन्वेस्टमेंट अकाउंट के, तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट यहाँ से हम सेलेक्ट करते हैं साइड से और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये हमने एक्सेप्ट कर लिया। और इनका अमाउंट कितना है, तो इनका अमाउंट है पचपन हज़ार रुपये। और क्रेडिट में क्या है, एसबीआई बैंक है, ठीक है। क्रेडिट में क्या है, एसबीआई बैंक है, और इसे हम क्या कर लेंगे, फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये एंट्री हो गई। अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री है मिस्टर उमा इशू चेक थ्री थाउजेंड रेंट, मतलब यहाँ पर रेंट दिया है और चेक द्वारा दिया है, ठीक है। तो इसकी एंट्री हम फटाफट कर लेते हैं। तो वाउचर यहाँ पर आपका हो जाएगा पेमेंट, डेबिट में हो जाएगा रेंट, और कितना दिया है, तीन हज़ार रुपये दिया। क्रेडिट में आपकी एसबीआई बैंक हो जाएगी और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। अगली एंट्री देखते हैं। अब इस नोट्स को हम बंद कर देते हैं तब तक। अगली entry mister Uma received a cheque ten thousand from Blue Star company with full settlement of account, ठीक है। तो मिस्टर उमा ने क्या किया है, चेक रिसीव किया है, कितने का, दस हज़ार रुपये का चेक रिसीव किया है, और किसने दिया है, ब्लू स्टार कंपनी ने दिया। आई थिंक समझ गए होंगे। तो ब्लू स्टार कंपनी ने दिया है तो ये क्रेडिट हो जाएंगे, हमें चेक मिला है तो ये क्या हो जाएगा, बैंक डेबिट हो जाएगी। सिंपल सी एंट्री है। तो यहाँ पर हम वाउचर लगाएंगे रिसिप्ट, क्रेडिट में क्या हो जाएंगे, क्रेडिट में हो जाएंगे आपके ब्लू स्टार कंपनी, यानी ब्लू स्टार कंपनी हो गए, कितना, दस हज़ार रुपये, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको देखनी है, ब्लू स्टार कंपनी का जो अमाउंट है वो कितना है, ग्यारह हज़ार रुपये है ऑलरेडी, कितना है, ग्यारह हज़ार। और यहाँ पर ये दे कितना रहे हैं, आप देखेंगे दे रहे हैं सिर्फ दस हज़ार। और यहाँ पर साथ में यह भी बता रहे हैं कि ये फुल सेटलमेंट है, समझ गए ना। तो फुल फुल सेटलमेंट का मतलब आपको पता होगा, फुल सेटलमेंट का मतलब कि इनका अकाउंट जो है वो फाइनल हो गया। तो दे दस हज़ार रहे हैं और देना ग्यारह हज़ार है, तो एक हज़ार रुपये कहाँ गया, आपको पता चल गया होगा, एक हज़ार रुपये ये डिस्काउंट में गया। कहाँ गया, डिस्काउंट में गया, ठीक है, समझ गए ना। ऐसी एंट्री हम पीछे करवा चुके हैं जहाँ पर हमने डिटेल में एक्सप्लेन किया था, ठीक। चलिए, तो यहाँ पर आप समझ चुके होंगे। तो यहाँ पर डिस्काउंट हुआ है, तो डिस्काउंट क्या हुआ, एक्सपेंसेज हुआ ना हमारा, क्योंकि हमें मिलना ग्यारह हज़ार चाहिए था, मिल दस हज़ार रहा, तो ये डिस्काउंट एक्सपेंसेज हो गया। फिलहाल क्रेडिट में यहाँ पर ब्लू स्टार होंगे और ग्यारह हज़ार रुपये से होंगे, दे दस हज़ार रहे लेकिन होंगे ग्यारह हज़ार से, क्योंकि यहाँ पर इनका पूरा अकाउंट साफ करना है और ग्यारह हज़ार ही उनके बाकी थे। तो डेबिट में यहाँ पर एस बी आई बैंक कितना हो जाएगा, दस हज़ार। चेक तो हमें दस ही हज़ार का मिल रहा है, चेक हमें दस हज़ार का ही मिल रहा है, ठीक है।
और दूसरी बार यहाँ पर आपका डेबिट हो जाएगा डिस्काउंट एक्सपेंसेस, ठीक है। डिस्काउंट रिसीव्ड नहीं, डिस्काउंट रिसीव्ड तब होता है जब हमें डिस्काउंट मिलता है, हमने तो डिस्काउंट दिया है तो एक्सपेंसेस हो जाएगा, ठीक है, एक हज़ार रुपये। और इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अगली एंट्री देखते हैं, मिस्टर उमा पेड कैश, मिस्टर उमा ने कैश पे किया, क्यों किया है, इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली का बिल दिया है। दूसरी एंट्री में क्या किया है, ऑफिस एक्सपेंसेज पे खर्चा किया, तो इन दोनों एंट्रियों को हम एक में कर देते हैं, दोनों में कैश है तो इलेक्ट्रिसिटी यानी इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेज ग्यारह सौ रुपये और ऑफिस एक्सपेंसेस छः सौ पचास रुपये। तो वाउचर हो जाएगा पेमेंट और इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेज आपका हो जाएगा इलेक्ट्रिसिटी बिल ग्यारह सौ पचास रुपये और दूसरी बार डेबिट में ऑफिस एक्सपेंसेज हो जाएगा आपका ऑफिस एक्सपेंसेज, ये कितना है देखना पड़ेगा, तो ये ग्यारह सौ पचास नहीं, एक्चुअली ये ग्यारह सौ और ये छः सौ पचास है, ठीक है। तो इसको हम सही कर लेते हैं, पहले तो छः सौ पचास डाल देते हैं और फिर उसके बाद वापस जाते हैं और यहाँ पर ग्यारह सौ रुपये, ठीक है। और इंटर ऑफिस एक्सपेंसेज कितना हो जाएगा, ये छः सौ पचास रुपये हो जाएगा और क्रेडिट में आपका कैश हो जाएगा, टोटल फाइनल एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है, एंट्री हो गई। अगली एंट्री देखते हैं, यहाँ पर कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं रहा शायद, हाँ ये दो क्वेश्चन छूट रहे हैं, ये दोनों अभी हमने किया ही नहीं, एक सैलरी वाला और एक ये वाला, ठीक है। तो इन दोनों क्वेश्चन को करते हैं फटाफट। पहले तो ये वाला देखिए, ये दोनों हमने कर दिए हैं, पहले ये दो करते हैं फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्या है, मिस्टर उमा इशू चेक, मतलब यहाँ पर सैलरी दी है, सिंपल सी एंट्री है, तो यहाँ पर हम फटाफट वाउचर पेमेंट लगाते हैं। डेबिट में आपका सैलरी एक्सपेंसेस हो जाएगा पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये और क्रेडिट में आपका बैंक हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर चेक द्वारा पेमेंट किया गया है, ठीक है। अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री में mister Uma issue cheque sixteen thousand Jayashree travels in full settlement of account, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए फुल सेटलमेंट किया गया है और कितना किया है, सोलह हज़ार रुपये किया। तो पहले तो हम इसको देखते हैं कि जयश्री ट्रेवल्स का जो अमाउंट है वो कितना है। तो पहली बात तो हमने पेमेंट किया, डेबिट में कौन हो जाएंगे, डेबिट में हो जाएंगे जयश्री ट्रेवल्स, ठीक है। अब यहाँ पर जयश्री ट्रेवल्स का आप यहाँ पर अमाउंट देख सकते हैं कितना देना है इनको, सोलह हज़ार दो सौ रुपये देना है कि नहीं देना, सोलह हज़ार दो सौ देना है। लेकिन यहाँ पर ये दे कितना रहे हैं जयश्री ट्रेवल्स, जयश्री ट्रेवल्स कहाँ गए, ये जयश्री ट्रेवल्स दे रहे हैं, मतलब दे नहीं रहे हैं बल्कि हम दे रहे हैं उनको, ठीक है। तो जयश्री ट्रेवल्स को हम कितना दे रहे हैं, सोलह हज़ार, देना कितना चाहिए, सोलह हज़ार दो सौ। तो यहाँ पर दो सौ रुपये क्या हुआ है, डिस्काउंट हो गया है। और ये क्या है, डिस्काउंट रिसीव हुआ है, क्योंकि हमें देना सोलह हज़ार दो सौ था और दे हम सोलह हज़ार रहे हैं, तो यहाँ पर डिस्काउंट हुआ ना, मतलब हमारी इनकम हुई, डिस्काउंट रिसीव्ड हुआ है, समझ गए ना। तो और बाकी जो सोलह हज़ार है वो चेक द्वारा दिया है। तो जयश्री ट्रेवल्स यहाँ पर पूरा हो जाएगा सोलह हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है, डेबिट। और क्रेडिट हो जाएगा कैश, कैश हमने कितना दिया, सॉरी कैश नहीं, यहाँ पर एस बी आई बैंक होगा। तो चेक द्वारा हमने कितना दिया है, सोलह हज़ार रुपये दिया, सोलह हज़ार। दूसरी बार क्रेडिट अपने आप आ जाएगा, देखिए आ गया है। और यहाँ पर आपका होगा डिस्काउंट रिसीव्ड, डिस्काउंट रिसीव्ड यानी इनकम, और इनकम हमेशा क्रेडिट होती है, तो डिस्काउंट रिसीव्ड क्रेडिट में आ गया दो सौ रुपये। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं, ठीक है। जो डिस्काउंट एक्सपेंसेज होता है वो हमेशा डेबिट होता है, जो डिस्काउंट रिसीव्ड होता है वो हमेशा क्रेडिट होता है, ठीक है। ये दोनों एंट्री हो गई और ये दोनों एंट्री भी हो गई। अब अगली एंट्री देखते हैं, mister Uma withdraw cash five thousand for personal use, यानी निजी खर्च के लिए निकाला है, तो वाउचर पेमेंट हो जाएगा। डेबिट में आपका ड्राइंग एक्सपेंसेज होगा, सॉरी ड्राइंग एक्सपेंसेज नहीं, ड्राइंग्स होगा, और कितना है, पाँच हज़ार रुपये है। क्रेडिट में आपका यहाँ पर देखना पड़ेगा कैश है कि चेक है, तो क्रेडिट में यहाँ पर कैश है, ठीक है। इसी के साथ अगली एंट्री देख लेते हैं। अगली एंट्री में क्या है, टेलीफोन एक्सपेंसेस ग्यारह सौ रुपये है और कन्वेंस नौ सौ रुपये, दोनों एंट्रियाँ कैश में है, दोनों को एक साथ करते हैं। तो पहले तो इसको हम चढ़ा देते हैं। और अगली एंट्री है वाउचर पेमेंट, तो डेबिट में क्या है, टेलीफोन एक्सपेंसेज है, टेलीफोन एक्सपेंसेज है कितना है देखना पड़ेगा फिर से, ग्यारह सौ रुपये, ठीक है, कितना ग्यारह सौ रुपये है। और दूसरी बार डेबिट है, दूसरी बार डेबिट है आपका कन्वेंस एक्सपेंसेस, कन्वेंस एक्सपेंसेस कितना अमाउंट है इसका, इसका अमाउंट है आपका नौ सौ रुपये, ठीक है, नौ सौ रुपये। और क्रेडिट में आपका क्या है, कैश है, दोनों में कैश हो जाएगा। और इस एंट्री को हम फटाफट एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये दोनों एंट्रियाँ भी आपकी हो गई, ये दोनों हो गई कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, और जो कि लास्ट क्वेश्चन है February मंथ का। अगला क्वेश्चन है, Mister Verma received a cheque of seventy five thousand from H D F C bank as loan, ठीक है, the cash deposit into State Bank of India, समझ गए। तो क्वेश्चन कह रहा है, सीधी सी बात है कि मिस्टर वर्मा ने क्या किया, H D F C bank से लोन लिया है और वो जो पचहत्तर हज़ार रुपये का चेक था, यानी जो पचहत्तर हज़ार रुपये का लोन लिया है H D F C bank से, उसको इन्होंने अपने अकाउंट यानी State Bank of India S B I bank में इन्होंने जमा करवा दिया, समझ गए ना। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, H D F C bank से लोन ले करके और अपने अकाउंट एस बी आई बैंक में वो पैसा ट्रांसफ़र कर लिया चेक द्वारा, समझ गए ना। तो लोन लिया है तो यहाँ पर पहली चीज़ तो डेबिट आपका क्या हो जाएगा, डेबिट होगा आपका यहाँ पर एस बी आई बैंक, क्यों, क्योंकि एस बी आई बैंक क्या कर रहा है यहाँ पर, एस बी आई बैंक को ही तो पैसा मिल रहा है, पचहत्तर हज़ार रुपये एस बी आई बैंक में जा रहा है, तो पाने वाली डेबिट बैंक हो जाएगी एस बी आई बैंक। और देने वाला कौन है, तो देने वाला कोई नहीं है, मतलब देने वाला H D F C bank है, लेकिन हम लोन ले रहे हैं ना, तो यहाँ पर क्रेडिट में हो जाएगा आपका H D F C loan, ठीक है। बैंक नहीं होगा, बैंक अलग चीज़ है, आ, क्योंकि हमारा खाता तो एस बी आई बैंक में है। हमने क्या किया, एच डी एफ सी से सिर्फ लोन लिया है, कितने का, पचहत्तर हज़ार रुपये का, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए लेजर किसका बनेगा, तो लेजर यहाँ पर एच डी एफ सी लोन का बनेगा, एच डी एफ सी लोन का लेजर बनेगा। अब अंडर किसके जाएंगे, आप सोचो एच डी एफ सी तो बैंक है, तो ये बैंक अकाउंट के अंडर जाएगी, नहीं, एच डी एफ सी बैंक तो है लेकिन हमने लोन लिया है उससे, ठीक है। तो ये loan H D F C loan ही किस में जाएगा, ये आपका जाएगा लोन्स एंड लाइबिलिटीज़ में, लोन्स एंड लाइबिलिटीज़ में। अब ये कैसे जाएगा, तो इसके लिए हम नोट्स आपको खोल के दिखाते हैं पुराने वाले, उसमें ये इस नाम का ग्रुप है, ठीक है, लोन्स एंड लाइबिलिटीज़ का। ये देखिए ऊपर, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपका है लोन्स एंड लाइबिलिटीज़, ठीक है, मतलब लोन्स लाइबिलिटीज़ ये ग्रुप है। और इसमें कौन जाता है, जब भी हम लोन लेते हैं वो सारे अकाउंट लोन्स लाइबिलिटीज़ के अंतर्गत खोले जाते हैं, ठीक है। अब लोन्स लाइबिलिटीज़ के कुछ सेकेंडरी ग्रुप भी हैं, आप यहाँ पर नीचे बढ़ेंगे तो देखेंगे, ये देखिए यहाँ पर ये एक है बैंक ओवरड्राफ्ट, सिक्योर्ड लोन्स और अनसिक्योर्ड लोन्स। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये हमने बैंक से लोन लिया है ना, तो सिक्योर्ड लोन्स और अनसिक्योर्ड लोन्स के अंदर तो जाएगा ही नहीं, बैंक ओवरड्राफ्ट में जा सकता है। लेकिन बैंक ओवरड्राफ्ट में क्यों नहीं जाएगा, इसको भी समझिए।
बैंक ओवरड्राफ्ट में वो अकाउंट जाते हैं, जैसे हमारा खाता कौन से बैंक में है, एसबीआई बैंक में। किस में है, एसबीआई बैंक में। तो अगर हम एसबीआई बैंक से ही लोन लेते, समझ गए ना, एसबीआई बैंक से ही लोन लेते, वो बैंक ओवरड्राफ्ट में जाता। एक्चुअली बैंक ओवरड्राफ्ट मीन्स ये होता है कि जमा से अधिक निकाल लेना। जैसे अगर हमारे बैंक में सिर्फ दस हज़ार रुपये जमा है यानी हमारे अकाउंट में, और ज़रूरत पड़ने पे हमने क्या किया बीस हज़ार या पचास हज़ार निकाल लिए, तो वैसे तो निकलेंगे नहीं, लेकिन जब हम बैंक ओवरड्राफ्ट करेंगे यानी लोन लेंगे और जब वो लोन पास हो जाएगा तब हम बीस हज़ार रुपये निकाल सकते हैं, ठीक है। तो वो बैंक ओवरड्राफ्ट कहलाता है, यानी अपने ही अकाउंट से, यानी जो हमारा एसबीआई में खाता था अगर वहीं से हम निकालते पैसा, यानी वहीं से लोन लेते, तो वो बैंक ओवरड्राफ्ट में जाता। फिलहाल यहाँ पर तो हमने अदर बैंक से लिया है, तो ये आपका लोन्स एंड लाइबिलिटीज़ कहलाएगा, समझ गए ना, ये क्या कहलाएगा, लोन्स एंड लाइबिलिटीज़। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। तो ये अंडर इसी के जाएगा, इसको हम बंद कर देते हैं, तो ये अंडर जाएगा लोन्स एंड लाइबिलिटीज़ के। और यहाँ पर वाउचर आपका कौन सा होगा, वाउचर हो जाएगा रिसिप्ट, क्योंकि पैसा जो है वो क्या हो रहा है, प्राप्त हो रहा है, समझ गए। चलिए इस एंट्री को भी फटाफट कर लेते हैं। वाउचर यहाँ पर आपका रिसिप्ट हो जाएगा, क्रेडिट में आपका हो जाएगा एच डी एफ सी लोन, जिसका लेजर बनेगा, तो यहाँ पर हम लेजर बनाते हैं H D F C loan. Under ये जाएगा आपका loans and loans and sorry loans liabilities में जाएगा, लोन्स एंड एडवांस असेट्स में नहीं, लोन्स लाइबिलिटी में जाएगा, ठीक है। और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। और कितना अमाउंट है, पचहत्तर हज़ार रुपये है, पचहत्तर हज़ार रुपये है। डेबिट में आपका कौन हो जाएगा, तो डेबिट में आपका हो जाएगा एस बी आई बैंक, ठीक है, क्योंकि पैसा तो एस बी आई बैंक के पास ही जा रहा है ना, एस बी आई बैंक। और ये एंट्री देखिए हो चुकी कंप्लीट और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ अगर हम देखें तो कोई क्वेश्चन छूटा है नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं छूटा, कंप्लीट हो चुका है। और जो मार्च की एंट्री है वो हम अगली वीडियो में देखेंगे, लेकिन हम इससे पहले इसके रिपोर्ट देखते हैं, क्योंकि इसमें दो नए ग्रुप आए हैं, तो देखते हैं कि वो कहाँ पर एडजस्ट हुए होंगे, ठीक है। तो हम डिस्प्ले में चलते हैं और सबसे पहले तो Trial Balance देखते हैं। तो यहाँ पर आप Trial Balance में देख सकते हैं, ये देखिए लोन्स एंड लाइबिलिटीज़ ये आपका यहाँ पर आ चुका है, नया ग्रुप जो है। और बाकी ये Trial Balance आप मैच कर लीजिए, कंप्लीट Trial Balance सही है। और इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए ताकि जो है अपने वाले Trial Balance से आप इसको मैच कर सकें, ठीक है। और बाकी एक इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आप देखिए आया है, ये देखिए इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आया है पचपन हज़ार रुपये, समझ गए। तो अब अगर इसका हम Profit & Loss या Balance Sheet बनाएंगे तो अभी तक तो हमें पता था कि कैपिटल किस साइड में जाता है, लाइबिलिटी में जाता है, करंट लाइबिलिटी किस साइड में जाता है, लाइबिलिटी में जाता है, फिक्स्ड असेट्स और करंट असेट्स किस साइड में जाता है, ये असेट्स में जाता है। और जो डायरेक्ट इनकम और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो बचा है वो इनकम एक्सपेंसेस आपस में माइनस हो जाते हैं और फाइनली जो प्रॉफिट होता है वो लाइबिलिटीज़ में जोड़ा जाता है और जो लॉस होता है वो आपका असेट्स में जोड़ा जाता है। याद होगा ना आपको, Balance Sheet जब बनाते हैं तो इधर असेट्स होते हैं, इधर लाइबिलिटी होती हैं, और ये कैपिटल अकाउंट और करंट लाइबिलिटीज ये आपका लाइबिलिटी साइड में आता है और फिक्स्ड असेट्स करंट असेट्स आपका असेट्स में आता है।
और जो Profit & Loss से अगर Profit बचता है तो वो लायबिलिटी साइड में आ जाता है और जो लॉस होता है वो असेट साइड में आ जाता है, यही तो पता था। लेकिन अब ये लोन्स लायबिलिटीज और इन्वेस्टमेंट ये दो नए अकाउंट हैं, इनको हम कहाँ एडजस्ट करेंगे? तो देखिए लोन्स लायबिलिटी ये भी लायबिलिटी है तो ये भी आपका लायबिलिटी में आ जाएगा, और जो इन्वेस्टमेंट है ये संपत्ति होती है यानी असेट्स है, तो ये आपका असेट्स में ही आएगा, समझ गया, इन्वेस्टमेंट असेट साइड में आ जाएगा। तो बिल्कुल वैसे ही Balance Sheet बनेगी, कोई कन्फ्यूजन नहीं, बाकी सब सारा सेम रहेगा, बस लोन्स लायबिलिटी आपका लायबिलिटी में आ जाएगा और इन्वेस्टमेंट आपका असेट्स में आ जाएगा, समझ गए, कोई कन्फ्यूजन। और जो Profit & Loss अकाउंट बनता है तो उसमें हमारा लोन्स लायबिलिटीज और इन्वेस्टमेंट से कोई मतलब ही नहीं है। Profit & Loss में तो हमें सिर्फ इनकम और एक्सपेंसेस से मतलब होता है। तो Trial Balance को हम पूरा नीचे तक आपको दिखा देते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये आपका पूरा नीचे का पोर्शन है और ये आपका ऊपर का, ठीक है। चलिए तो Trial Balance देख लिया, Profit & Loss देख लेते हैं। यहाँ पर Profit & Loss अकाउंट ये रहा आपका। तो देखिए यहाँ पर Profit & Loss में ये पूरा कंप्लीट आपका दिखा रहा है। और Balance Sheet में अगर हम जाएं तो Balance Sheet में आप देख सकते हैं, ये देखिए असेट साइड में इन्वेस्टमेंट दिखा रहा है और जो लोन्स लायबिलिटीज़ था वो आपका लायबिलिटी साइड में है, ठीक है। और इसमें इन्हें Profit हुआ है तो Profit आपका लायबिलिटी में ही यहाँ पर देखिए जुड़ जाता है। कोई कन्फ्यूजन? कोई कन्फ्यूजन नहीं, ठीक है। चलिए तो ये आपकी Balance Sheet भी हो गई। तो यहाँ पर February मंथ तक की जो एंट्री है वो हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। February कंप्लीट हो चुका है और अगले वीडियो में हम मार्च देखेंगे, ठीक है। तो अगला वीडियो जरूर देखें क्योंकि ये लास्ट है और इसके बाद क्या करना है वो हम मार्च यानी जब इस वीडियो को बनाएंगे तो इसी में आपको कंप्लीट बता देंगे आगे का जो भी प्लान होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। और अगर आपको Tally समझ में आ रही है, आपको लग रहा है कि इस वीडियो को शेयर करना चाहिए, लाइक करना चाहिए, तो आप उस, इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें अगर आपको लगता है तो, ठीक है। बाकी चैनल तो आपने सब्सक्राइब कर रखा होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.